Hello and welcome to Movie Dairy, मैं हूं सुखेंदु। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे एक फिल्म के बारे में। फिल्म का नाम है bhakshak. फिल्म के अंदर हम लीड रोल पर देख पाएंगे संजय मिश्रा, bhumi pednekar और आदित्य श्रीवास्तव को। फिल्म को डायरेक्ट किया है पुलकित, प्रोड्यूस किया है red chillies entertainment. इस फिल्म को जो है कल नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ कर दिया गया था। बात करेंगे कैसा लगा ये फिल्म, लेकिन आगे बढ़ आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजिए। अगर आप इंस्टाग्राम या फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कर दीजिए दिन भर सिनेमा वर्ल्ड से जुड़े रहने के लिए। तो फिर ज़्यादा देर ना करते हुए आइए आगे बढ़ते हैं। मैं शुरू करूंगा आखिर से। फिल्म के एंड में एक सवाल पूछा गया है। मैं नहीं कहूँगा कि क्या है ये सवाल, लेकिन पूरा फिल्म देखने के बाद जो सवाल पूछा गया है ज़रा रोकिए और ख़ुद से वो सवाल कीजिए। अगर आप एक आम इंसान हैं तो भी कीजिए, अगर आप ऐसे ग्रुप से बिलोंग करते हैं जिसको हम प्रशासन कहते हैं उसके अंदर का भी है तो और भी ज़्यादा कीजिए। फिल्म का ट्रेलर जब आया था तभी मैं कहा था इंडिया में ये एक ब्रूटल सच है कि जिसे हम रक्षक मानते हैं वो रक्षक ही असल में bhakshak है। इस फिल्म के अंदर उसी चीज़ को और भी क्लियरली, मतलब आंखों में उंगली डाल के दिखाया गया है। किस पे भरोसा करें हम, क्योंकि हम आम इंसान जिस पे भरोसा करके बैठे रहते हैं वो सिर्फ एक ही काम कर सकता है, वो सिर्फ खा सकता है, पैसा खा सकता है, किसी बड़े नेता की चप्पल की धूल को चाट के खा सकता है, सस्ते नशे में धुंध नशेड़ियों को अंदर करके उससे छीन के वो खुद कानून के दायरे में रह के नशा कर सकते हैं। Anyway, let's treat this film as film. बहुत बहुत ज़्यादा हार्ड हिटिंग है, बहुत दिनों तक ये फिल्म हमारे साथ रह जाएगी और हमें तर पाएगी। बहुत ज़्यादा सेंसिटिव फिल्म है, it's a must watch movie और सभी को देखना चाहिए। फिल्म के अंदर मैं सबसे पहले बात करूंगा फिल्म के राइटिंग के बारे में। राइटिंग इज टेरिफिक, बहुत टाइट स्क्रीन प्ले है, बहुत ही एंगेजिंग स्क्रीन प्ले है। फिल्म के अंदर मोमेंट्स को ऐसे क्रिएट किया गया है कि bhumi pednekar का जो कैरेक्टर है उसका कैरेक्टर शुरू से एक डाउन कैरेक्टर है, मतलब कि ऑलमोस्ट वो फेलियर है, तो उसकी लाचारी को बहुत ही बाखूबी के साथ शो किया गया है। तो उससे चलते जब वो टूट पड़ती है, जब एकदम फिर से खड़ा हो जाती है, इस चीज़ को काफ़ी बढ़िया तरीके से प्रॉपर बिल्डअप के साथ दिखाया गया है। कुछ इंटेंस सिचुएशंस ऐसा है जिसका बिल्डअप्स भी कमाल का है, जैसे कि एक हॉस्पिटल सीन है, मैं डिटेल नहीं बोलूँगा, दो कैरेक्टर में बहस होती है, धीरे धीरे बिल्डअप लेकर जब bhumi pednekar यानी वैशाली का कैरेक्टर टूट पड़ती है, मतलब टूट जाती है, उस जगह पर कैसे धीरे धीरे म्यूजिक सीन को टेक ओवर कर लेती है, ये एक देखने लायक चीज़ है। फिर एक जगह है जहां एक कैरेक्टर को दूसरा कैरेक्टर ओवर द फोन कुछ इंस्ट्रक्शंस देता है, जब वो फ़ोन कट करती है मतलब यहाँ एक बहुत अच्छा एंटिसिपेशन क्रिएट किया गया है, क्योंकि कैरेक्टर फ़ोन कट करते ही कुछ नहीं बोलती। इस तरीके से कई सारे मोमेंट्स बहुत ही अच्छा है। एक जगह है जहां वैशाली कंफ्यूजन में है कि अब क्या करें, अब आगे की रास्ता क्या है, क्योंकि उसको पता चल गया है आगे का रास्ता बहुत ज़्यादा टफ है, तो या तो रुक जाए या फिर सिचुएशन के साथ डील किया जाए। तो उसकी इस मेंटल सिचुएशन को समझाने के लिए बहुत ही अच्छी एक लाइटिंग का इस्तेमाल किया गया है। एक तरफ ब्लूइश लाइट है, एक तरफ येलोइश लाइट है, बीच में कैरेक्टर। फिल्म के अंदर ब्रूटैलिटी को समझाने के लिए बहुत ज़्यादा ब्रूटल सीन्स दिखाया गया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मतलब ऐसी चीज़ बहुत कम है, है लेकिन कम है, लेकिन एक्टर्स की परफॉर्मेंस इतना कन्विंसिंग और बिलीवेबल है कि आप, आप सभी को पता चल जाएगा। ज़्यादा फोकस किया गया है सिस्टम, सिस्टम की लूपहोल्स के ऊपर। सिस्टम जहां एक तरफ लाचार लोगों को रेस्क्यू करने की स्कोप क्रिएट करती है, लेकिन जाएंगे तो जाएंगे कहाँ, जिसने स्कोप दिया है वो खुद ही bhakshak है। मतलब उन सारे बच्चों की मेंटल स्थिति को समझ रहे हैं आप। Aditya Srivastava as negative character brilliant काम किया है। उनका परफॉर्मेंस इतना रॉ और इमोशनलेस है कि आप हैरान हो जाएंगे। संजय मिश्रा ने अपने अंदाज में ज़बरदस्त साथ दिया है। और भी कई सारे ऐसे एक्टर्स हैं जिनको आप इससे पहले कई सारे फिल्म्स और फेमस वेब सीरीज़ के अंदर भी देखा है। कुछ पोर्शंस में चाइल्ड शेल्टर की कुछ फीमेल एक्टर्स का performance was mind blowing, but at the end show stealer is Bhumi Pednekar. उनको ट्रेलर में ज़्यादा कन्विंसिंग मुझे लगा नहीं था, लेकिन फिल्म के अंदर उनका performance, she is just tremendous. उनके कैरेक्टर्स का ना कई सारे शेड्स दिया गया है, emotional, strong, bold, brave, confused, failure, self motivated, सभी शेड्स को बहुत ही बढ़िया तरीके से उन्होंने निभाया है। बस एक चीज़ मुझे शिकायत है, उनके हस्बैंड का जो कैरेक्टर है वो अचानक से अपसाइड डाउन हो जाता है, या फिर यूँ कह सकता है डाउन साइड अप कह सकते हैं। ये चीज़ मुझे ठीक नहीं लगा। फिल्म का बीजीएम बढ़िया है, ड्रामा सीन्स को प्रॉपर बिल्डअप दिया गया है, मतलब म्यूजिक एज बीजीएम यूज़ किया गया है, अच्छा है, बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन लिरिक्स मीनिंगफुल है। ओवरऑल मैं यही कहूँगा कि it's a must watch movie. और इनमें पर्सनली यही कहना है कि जिसके ऊपर भरोसा करके आप ये सोच रहे हैं कि आपको न्याय मिलेगा, वो खुद अन्याय का सबसे बड़ा आइडियल है। कानून के दायरे में रहते हुए, वो कानून के छत्रछाया में रहते हुए कानूनी गुंडा, मवाली, चोर है सबके सब। ये फिल्म उन सब के लिए एक टाइट स्लैप है। अगर आपने ये फिल्म देखा है तो बताइए comment करके आपको कैसा लगा। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और दोस्तों के साथ share भी जरूर कीजिए। Thank you. जय सिनेमा।